एक राष्ट के तौर पर, एक परिवार के तौर पर, आपने, हमने, पुरे देश ने, एक एतियासिक फैसला लिया है। एक ऐसी व्यवस्ता, जिसकी वज़र से, जम्मु कश्मीर और लद्दाक के हमारे भाई बहन, अनेक अधिकारों से वंचित थे, जो उनके विकास में बड़ी बादा थी, वो हम सब के प्रयासों से अब दूर हो गई है। जो सपना सरदार वल्लभाई पटेल का था, बाबा साब अम्बेड कर का था, डॉक्टर शामा प्रुसाद मुखर जी का था, अटल जी और करोडो देश भक्तों का था, वो सपना अब पूरा हुआ है। जम्मु कश्मीर और लदाख में एक नए युक की शुरुवात हुई है। अब देश के सभी नागरिकों के हग भी समान है और दाइत्व भी समान है। मैं जम्मु कश्मीर के लोगों को, लदाख के लोगों को और प्रतेग देश भासी को रदाइपुरवक बहुत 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 बधाई देता। साथ्यों, समाज जीवन में कुछ बातें समय के साथ इतनी गुल मिल जाती है कि कई बार उन चीजों का एक प्रकार चे मन में स्थाही भाव बन जाता है। ये भाव आ जाता है कि कुछ बढ़लेगा ही नहीं, बस ऐसे ही चलेगा। आर्टिकल 370 अनुछे 370 के साथ भी ऐसा ही हुआ। उसमें जम्बू कश्मीर और रदा के हमारे भाई-बेनों की, हमारे बच्चों की, जो हानी हो रही थी, उसकी चर्चा ही नहीं होती थी। हैरानी की बात ये है कि आप किसी से भी बात करें। तो कोई ये भी नहीं बता पाता था कि अनुछे 370 से जम्मू कश्मीर के लोगों के जीवन में क्या लाब हुआ। भाई और भेनों, आर्टिकल 370 और 35A ने जम्मू कश्मीर को अलगावात, आतंकवात, परिवारबात और व्यवस्थाओं में बड़े पैमाने पर फैले ब्रस्टाचार के अलावा, कुछ नहीं दिया। इन दोनों अनुच्छेत का देश के खिलाप कुछ लोगों की भावनाए भड़काने के लिए पाकिस्तान द्वारा एक सस्त्र के तौर पर इस्तमाल किया जा रहा था। इसकी वजह से पिछले तीन दसक में लगभग 42,000 निर्दोष लोग 42,000 यांकडा किसी की भी आँख में चांसू ला देता है। 42,000 निर्दोष लोगों को अपने जान गवानी पड़ी जम्मु कश्मीर और लदाक का विकास उस गती से नहीं हो पाया जिसका वो हकदार है। अब व्यवस्था की एक कमी दूर होने से जम्मु कश्मीर और लदाक के लोगों का वरतमान तो सुद्रेगा ही उनका भविश भी सुरक्षित होगा। साथियों हमारे देश में कोई भी सरकार हो वो संसद में कानून बनाकर देश की भलाई के लिए काम करती है। किसी भी दल की सरकार हो किसी भी गठबंदन की सरकार हो ये कार्य निरंतर चलता रहता है। कानून बनाते समय संसद में काफी बहाइस होती है। संसद के भार भी बहुत चर्चा होती है। चिंतन मनन होता है। उसकी आवश्रक्ता उसके प्रभाव को लेकर गंभीर पक्ष रखे जाते हैं। इस प्रक्रिया से गुजर कर जो कानून बनता है वो पूरे देश के लोगों का बढ़ा करता है। लेकिन कोई कलपना नहीं कर सकता कि संसद इतनी बड़ी संख्या में कानून बनाएं। और वो कानून देश के एक हिस्से में लागू ही ना हो। यहां तक कि पहले की जो सरकारें एक कानून बना कर वहवाई लूटती थी। वो भी ये दावा नहीं कर पाती थी कि उनका बनाया कानून जम्मू कश्मीर में भी लागू होगा। जो कानून देश की पूरी आबादी के लिए बनता था। उसके लाप से जम्मू कश्मीर के देड़ करोड से जादा लोग बंचित रह जाते थे। सोचिए देश के अन्य राज्यों में बच्चों को सिच्छा का अधिकार है। लेकिन जम्मू कश्मीर के बच्चे इससे बंचित थे। क्या गुना है उन बच्चों का। देश के अन्य राज्यों में बेटियों को जो सारे हक मिलते हैं वो सारे हक जम्मू कश्मीर की बेटियों को नहीं मिलते थे। देश के अन्य राज्यों में सफाई कर्मचारियों के लिए सफाई कर्मचारी एक्ट लागू है लेकिन जम्मू कश्मीर के सफाई कर्मचारी इससे बंचित थे उनको ये हक नहीं दिया गया था देश के अन्य राज्यों में दलीतों पर अत्याचार रोकने के लिए सक्त कानून लागू है लेकिन जम्मू कश्मीर में ऐसा नहीं था देश के अन्य राज्यों में अल्प संख्यकों के हितों की रख्षन के लिए माइनोरिटियक लागू है लेकिन जम्मू कश्मीर में ऐसा नहीं था देश के अन्य राज्यों में मद्दुरों के लिए स्रमुकों के हितों की रक्षा के लिए minimum wages act लागू है लेकिन जम्मू कश्मीर में काम करने वाले स्रमुकों को ये सिर्फ और सिर्फ कागजों पर ही लटका हुआ मिलता था देश के अन्य राज्यों में चुनाव लड़ते समये SCST अनुसुति जनजाती के भाईयो बहनों को आरक्षन का लाब मिलता था लेकिन जम्मू कश्मीर में ऐसा नहीं था साथियों अब आर्टिकल 370 और 35A बीते हुए इतिहास की बात हो जाने के बात उसके नकारात्मक प्रभावों से भी जम्मू कश्मीर जल्द बहार निकलेगा इसका मुझे पुरा विश्वास है बहाई और बहनों नई विवस्था में केंद्र सरकार की ये प्रात्मित्ता रहेगी कि राज के कर्मचारियों को जिसमें जम्मू कश्मीर की पुलीस भी सामीर है उन सब को दूसरे केंद्र सास्त्रीत प्रदेश के कर्मचारियों और वहां की पुलीस के बराबर की सुविधाएं मिलें अभी केंदर सास्त्रीत प्रदेशों में अनेक ऐसी वित्तिय सुविधाएं जैसे LTC, House Rent Allowance, बच्चों की शिक्षा के लिए Education Allowance, Health Scheme जैसी अनेक सुविधाएं दी जाती हैं, जीन में से अधिकाउस जम्मू कश्मीर के करमचारियों को, पुलीस परिवारों को नहीं मिलती हैं ऐसी सुविधाओं का तत्काल रिवियू कराकर जल्द ही जम्मू कश्मीर के करमचारियों को, पुलीसों को, उनके परिवार जनों को ये सुविधाएं महया कराई जाएगी साथियों बहुत जल्द ही जम्मू कश्मीर और लदाख में सभी केंद्रियों और राज्य के रिक्त पदों को भरने की प्रक्रिया शुरू की जाएगी इस से स्थानिय नवजवानों को रोजगार के परियाप्त अवसर उपलब्द होंगे साथ ही केंद्र सरकार की पब्लिक सेक्टर युनिट्स और प्रावेट सेक्टर की बड़ी कम्पनियों को भी रोजगार के नए अवसर उपलब्द कराने के लिए प्रो"... साहिद किया जाएगा इसके अलावा सेना और अर्द सैनिक बलों द्वारा स्थानिय युवाओं की भर्ती के लिए रेलियों का आयोजन किया जाएगा सरकार द्वारा प्रदान मंत्री स्कॉलर्शिप युजना का भी विस्तार किया जाएगा ताकि जादा से जादा विद्यार्थियों को इसका लाब मिल सके जम्मु कश्मीर में राजस्व घाटा भी बहुत ज़्यादा है एक प्रकार से राजस्व घाटा बड़ी चिंता का विश्य होता है केंदर सरकार ये भी सुनिश्चित करेगी कि इसके प्रभाव को कम किया जाएग बाई और बहनों केंदर सरकार ने अनुच्छे तिन सो हटाने के साथ ही अभी कुछ कालखन के लिए और मैं बताता हूँ कुछ कालखन के लिए जम्मु कश्मीर को सीधे केंदर सरकार के शासन में रखने का फैसला बहुत सोच समझ कर लिया है इसके पीछे की बजह समझना भी आपके लिए महत्वपूर है जब से वहां गवर्नर रूल लगा है जम्मु कश्मीर का प्रसासन सीधे केंदर सरकार के संपर्त में है इसकी बजह से बीते कुछ महिनों में वहां गुड गवर्नन्स और डेवलप्मेंट का और बहतर प्रभाव जमीन पर दिखाई देने लगा है जो योजनाएं पहले सिर्फ कागजों में रह गई थी उन्हें अब जमीन पे उतारा जा रहा है दसकों से लटके हुए प्रोजेक्ट को नई गती मिल रही है हमने जम्मु कश्मीर प्रसासन में एक नई कार्य संस्कृति लाने पारदर्सिता लाने का भर्सक प्रयास किया है इसका नतीजा है कि IIT, IIM, AIMS हो तबाम साथ साथ इरिगेशन प्रोजेक्ट हो पावर प्रोजेक्ट हो या फिर करप्शन ब्यूरो इन सब के काम में तेजी आई है इसके अलावा वहां कनेक्टिविटी से जुड़े प्रोजेक्ट हो सडकों और नई रेल लाइनों का काम हो एरपोर्ड का आधुनी करान हो सभी को तेज गती से आगे बढ़ाया जा रहा है साथियों हमारे देश का लोग तंत्र इतना मजबूत है लेकिन आप ये जानकर चौक जाएंगे कि जमू कश्मीर में दसकों से हजारों लाखों की संख्या में ऐसे भाइबें रहते हैं जिने लोग सभा के चुनाओं में उसमें तो वोट डालने का अधिकार था लेकिन वो विदान सभा और वहां की पंचायत या महां की नगरपाली का या महां की महानगरपाली का न वो चुनाओं में मद्दान कर सकते थे न चुनाओं लड़ सकते थे ये वो लोग हैं जो 1947 में बटवारे के बाद पाकिस्तान से भारत आई थे हिंदुस्तान के अरण राज्यों पे उनको समधिकार है अकेले जम्मू कश्मीर में नहीं है क्या इन लोगों के साथ अंधियां ऐसे ही चलता रहता साथियों जम्मू कश्मीर के अपने भाईयों भेहनों को मैं एक महत्वपुन बात और स्पस्ट करना चाहता हूँ आपका जनप्रतिनिधी आपके द्वारा ही चुना जाएगा आपके बिच से ही आएगा जैसे पहले मले होते थे वैसे ही मले आगे भी होंगे जैसे पहले कैबिनेट होती थी मंत्री परिशद होती थी वैसे ही मंत्री परिशद आगे भी होगी जैसे पहले आपके सीएम होते थे वैसे ही आगे भी आपके मुख्यमंत्री होंगे आपके सीएम होंगे साथियों मुझे पूरा विस्वास है कि इस नई व्यवस्ता के तहट हम सब मिलकर आतंगबाद अलगाववाद से जम्मु कश्मीर को मुक्त कराएंगे जब दर्ती का स्वर्ग हमारा जम्मु कश्मीर फिर एक बार विकास की नई उचाईयों को पार करके पूरे विश्व को आकरसित करने लगेगा नागरीकों के जीवन में इज अफ लिविंग बढ़ेगी नागरीकों को जो उनके हक का मिलना चाहिए वो बे रोग टोग मिलने लगागा शाहसन प्रसाहसन की सारी व्यवस्ता जनहित कारियों को तेजी से आगे बढ़ाएगी तो मैं नहीं मानता कि केंद्र साशीत प्रदेश यूजियन टेजिटरी की ववस्ता जम्मू कश्मीर के अंदर चलाये रखने की ज़रुद पड़ेगी हाथ लदाख में वो बनी रहेगे भाई और बहनों हम सभी चाहते हैं कि आने वाले समय में जम्मू कश्मीर विदान साबा के चुनाव हो नई सरकार बने नए तेजस्वी उर्जावान नवजबान एमेले बने मंत्री बने मुख्यमंत्री बने मैं जम्मू कश्मीर के लोगों को भरोचा देता हूँ कि आपको बहुत इमानदारी के साथ पूरे पारदर्शी वातावरण में आपके अपने प्रतिनिदी चुनने का अवसर तुनंद मिलेगा जैसे बीते दिनों पंचायत के चुनाव पारदर्शीता के साथ संपन्न कराए गए वैसे ही जम्मू कश्मीर विदान सापा के भी चुनाव होंगे मैं राज के गवनर से भी आगर करूंगा कि ब्लॉग डेवलोप्मेंट काउंसिल का गठन जो पिछले दो तिन दसकों से लंबित है उसे पुरा करने का काम भी जल्द से जल्द किया जाए साथियों ये मेरा खूद का अनुभव है कि चार पाट महेने पहले जम्मू कश्मीर और लदाक के पंचायद चुनावों में जो लोग चुन कर आए वे बहुत बहतरीन काम कर रहे हैं वे अभिनंदन के अधिकारी हैं कुछ महिनों पहले जब मैं स्रीनगर गया था तो वहां मेरी उनसे लंबी मुलाकात भी हुई थी जब वो यहां दिल नी आये थे मेरे घर पे आये थे मैं उनसे काभी देर तक बात की थी पंचायद के इन साथियों की वज़र से चुने हुए पंचायद के पंच और प्रधान के वज़र से जम्मु कश्मिर में बिते दिनों ग्रामीन स्तर पर बहुत तेजी से काम हुआ है हर गर बिजली पहुँचाने का काम हो या फिर राज्य को ओपन डेफिकेशन फ्री ओडिये बनाना हो इसमें पंचायद के प्रतिनीद्यों की बहुत बड़ी भूमिका रही है उसमें भी महिला पंच जो चुन करके आई है उन बहनों ने तो कमाल करके दिया है मुझे पुरा विश्वास है कि आप अनूछे 370 हटने के बाद जब इन पंचायद सदस्यों को नई विवस्ता में काम करने का मोका मिलेगा तो वो कमाल कर देंगे यह मैंने देखा है और मेरा विश्वास है मुझे पुरा विश्वास है कि जम्मू कश्मीर की जन्ता अलगाव वात को परास करके नई आशाओं के साथ नई उर्जा के साथ नई सपनों के साथ आगे बढ़ेगी मुझे पूरा विश्वास है कि जम्मू कश्मीर की जन्ता गुड गवनन्स और पार दर्सिता के वातावरान में नई उत्सा के साथ अपने लक्षों को प्राप्त करेगी साथियों डसकों के परिवारबाद ने जम्मू कश्मीर के मेरे यवाओं को नेतrत्व का अवसर ही नहीं दिया हम मेरे यवा जम्मू कश्मीर के विकास का नेतrत्व करेंगे और उसे नई उचाईयों पर ले जाएंगे मैं जम्बु कश्वीर और लदाख के नौजवानों वहां के महन बैटियों से विशेश आगरा करूँगा कि अपने खेत्र के विकास की कमान आगे आएए खुद समालिये साथियों जम्बु कश्वीर और लदाख में दुनिया का सबसे बड़ा तूरिश्ट डेस्टिनेशन बनने की ख्रमता है इसके लिए जो बातावान चाहिए शाथसन प्रसाथसन में जो बड़लाव चाहिए वो किये जा रहे हैं लेखिन मुझे इसमें हर देश वासी का साथ चाहिए हर हिंदुस्तानी का साथ चाहिए एक जमाना था जब बॉलीवूर की फिल्मों की शुटिंग के लिए कश्मीर पसंदिता जगाती उस दौरान शाहिदी कोई फिल्म बनती हो जिसकी कश्मीर में शुटिंग नहोती हो अब जम्मू कश्मीर में स्थीतियां सामान्य होंगी तो देश ही नहीं दुनिया भर के लोग वहां फिल्मों की शुटिंग करने आएंगे हर फिल्म अपने साथ कश्मीर के लोगों के लिए रोजगार के नए अनेक अवसर भी लेकर आएगे मैं हिंदी फिल्म इंड़स्ट्री तेलूगो फिल्म इंड़स्ट्री और तमिल फिल्म इंड़स्ट्री और इससे जुड़े से लोगों से आगरा करूंगा कि जम्मू किश्वीर और लदाख में निवेस के बारे में फिल्म की सुटीन से लेकर थीटर और अन्य साधनों के स्थापना के बारे में जरूर सोचे उसको प्राथ्विक्ता दे जो टेक्नलोजी के दुनिया से जुड़े लोग है चाहे वो प्रशासन में हो एफिर प्रावेट सेक्टर में उनसे भी मेरा आगर है कि अपनी नीतियों में अपने फैसलों में इस बात को प्राथ्विक्ता दे कि जम्मू कश्मीर में कैसे टेक्नलोजी का विस्तार किया जाए वहां के नवजवान तेजस्वी हैं उजस्वी हैं अंग्रेजी भाषा के साथ जुड़े हुए हैं जब वहां डीजिटल कॉम्मूनिकेशन को ताकत मिलेगी जब वहां बीपियो सेंटर कॉमन सर्विन सर्विस सेंटर बढ़ेंगे जितना जादा टेक्नलोजी का विस्तार होगा उतना ही जम्मू कश्मीर के हमारे भाई बहनों का जीवन आसान होगा उनकी आजिविका और रोजी रोटी कमाने के अवसर बढ़ेंगे साथियों सरकार ने जो फैसला लिया है वो जम्मू कश्मीर और लदा के उन नवजवानों को भी मदद करेगा जो स्पॉर्स की दुनिया में आगे बढ़ना चाहते हैं नई स्पॉर्स एकडेमिश नई स्पॉर्स स्टेडियम scientific environment में ट्रेनिंग उन्हें दुनिया में अपना टैलेंट दिखाने में मदद करेगी और कश्मीर का बच्चा खेल के मैदान में दुनिया के अंदर हिंदुस्तान का नाम रोशन करेगा ये ताकत वहां पड़ी है साथियों जम्मू कश्मीर के केसर का रंग हो या कहवा का स्वाद सेव का मीठा पन हो या खुबानी का रसिला पन कश्मीरी शाल हो या फिर कलाकृतिया लदाख के और्गनिक प्रोड़क्ट हो या हर्बल मेडिसिन इसका प्रसार दुनिया भर में किये जाने की जरुरत है मैं आपको एक उधान देता है लदाख में सोलो नाम का एक पौधा पाया जाता है जानकारों का कहना है कि ये पौधा हाई एल्टिटूर पर रहने वाले लोगों के लिए बर्फिली पाड़ियों पर तैनाद सुरक्षा बलों के लिए ये संजिवनी का काम करता है कम ऑक्सिजन वाली जगह पर शरीर के इम्म्यून सिस्टीम को समाले रखने में इसकी बहुत बड़ी भूमिका है सोचिए ऐसी अद्भूत चीज दुनिया भर में बिकनी चाहिए कि नहीं बिकनी चाहिए कौन हिंदुस्तानी नहीं चाहेगा और साथियों मैंनों तो सिर्फ एक काई नाम लिया है ऐसे अंगिनत पहुदे हर्बल पोड़क्ट जमू कश्वीर और लदाक में बिकरे पड़े हैं उनकी पहचान होगी उनकी बिक्री होगी तो इसका बहुत बड़ा लाब वहां के लोगों को मिलेगा विशेश कर वहां के किसानों को मिलेगा इसलिए मैं देश के उद्यम्यों को एक्सपोर्ट से जुड़े लोगों से फूर्ट प्रोसेसिंग से जुड़े लोगों से आंगरा करूंगा कि जम्मू कश्वीर और लदाक के स्थानिय प्रोडस को दुनिया भर में पहुचाने के लिए आगया आए साथियों यूनियन टेरिटरी बन जाने के बाद अब लदाक के लोगों का विकास भारत सरकार की स्वाभावी जिम्मेदारी बनता है स्थानिय प्रतिनीदियों लदाक और करगिल की डेवलपमेंट काउंसिल के सयोग से केंदर सरकार विकास की तमाम योजनाओं का लाप अब और तेजी से पहुँचाएगी लदाख में स्पिरिचल टूरिजम, एडवेंचेर टूरिजम और इको टूरिजम का सबसे बड़ा केंद्र बन्ने की ख्षमता है इतना ही नहीं, सोलर पावर जन्रेशन का भी लदाख बहुत बड़ा केंद्र बन सकता है सोलर रेडियेशन में हिंदुस्तान में लदाख की धर्ती अबल नमबर पे है अब वहां के सामर्थका उचित इस्तबाल होगा और बिना भेदभाव विकास के लिए नए अवसर बनेंगे अब लदाख के नवजवानों की इनोवेटिव स्पिरिट को बढ़ावा मिलेगा उन्हें अच्छी सिक्षा के लिए बहतर संस्तान मिलेगे वहां के लोगों को अच्छे अस्पिताल मिलेंगे इन्फास्ट्रेक्चर का और तेजी से आधिनी करन होगा साथियों लोग तंत्र में ये भी बहुत स्वाभाविक है कि कुछ लोग इस फैसले के पक्ष में हैं और कुछ को इस पर मद्भेद हैं मैं उनके मद्भेद का भी सम्मान करता हूं और उनकी आपतियों का भी इस पर जो बहस हो रही है उसका केंद्र सरकार जवाब भी दे रही है समाधान करने का प्रयाद भी कर रही है और यह हमारा लोकतांत्रिक दाईत्व है लेकिन मेरा उनसे आगर है कि वो देश हित को सर्वो पर ही रखते हुए व्यावार करें और जम्मु किश्मी लदाग उसको नई दिशा देने में सरकार की मदद करें देश की मदद करें देश की भावनाओं का आदर करें संसद में किसने मतदान किया किसने नहीं किया किसने समर्थन दिया किसने नहीं दिया इससे आगे बढ़कर अब हमें जमु कश्मीर नदाग के हीत में मिल करके एज जूट हो करके काम करना है मैं हर देशवासी को ये भी कहना चाहता हूं कि जम्मु किश्मीर और लदा के लोगों की चिंता ये हम सब की चिंता है 130 करोण नागरिकों की चिंता है उनके सुखदुख उनकी तकलीप से हम अलग नहीं हैं अलग हो नहीं सकते हैं अनुचे 370 से मुक्ती एक सच्चाई है लेकिन सच्चाई ये भी है इस समय एतिहास एहतियात के तौर पर कुछ कदम उठाने की जुरूत थी उन कदमों की कारण जो भी परशानी हो रही है उसका मुकाबला भी भी वही के लोग कर रहे है और वो भी सयोग देकर के कर रहे है कुछ मुठी भर लोग जो वहां हाराज बिगारना चाहते हैं उन्हें धैरिय पुर्वक जवाब भी वहां के ही हमारे भाई बहन दे रहे हैं हमें ये भी नहीं बुलना चाहिए कि आतंकवाद और अलगावाद को बढ़ावा देने की पाकिस्तानी साजीसों के विरोध में जम्मु कश्मीर के ही देशभक्त लोग डट करके खड़े हुए हैं भारतिय सम्मिधान पर विश्वास करने वाले हमारी ये सभी भाई बहन अच्छा जीवन जीने के अधिकारी हैं उनके सपनों को साकार करने के लिए उनको मोका मिले ये उनका हक है हमें उन सब पर गर्व है मैं आज जम्मू कश्मीर के इन साथियों को बरोसा देता हूँ कि दीरे दीरे हालात सामान ने हो जाएंगे और उनकी परेशानी भी कम होती चली जाएगी साथियों इद का मुबारक ते उहार भी नद्दी की है इद के लिए मेरी और से आप सभी को बहुत बहुत शुप काम ना है सरकार इस बात का ध्यान रख रही है कि जम्मू कश्मीर में इद मनाने में लोगों को कोई परेशानी ना हो हमारे जो साथी जम्मू कश्मीर से बाहर रहते हैं और इद पर अपने घर वापस जाना चाहते हैं उनको भी सरकार हर संभो मदद कर रही है साथियों आज इस अवसर पर मैं जम्मू कश्मीर के लोगों की सुरक्षा में तैनात अपने सुरक्षा बलों के साथियों का भी आभार व्यक्त करता हूँ प्रसासन से जुड़े सभी लोग राज के सभी कर्मचारी और जम्मू कश्मीर पुलीस जिस तरह से स्थीतियों को समाल रही हैं वो सचमुच में बहुत बहुत प्रसंसनिया हैं आपके इस परिश्रम ने मेरा इविश्वास और बढ़ाया है कि बडलाव हो सकता है लोगों का भला हो सकता है भाईयों और बहनों जम्मू कश्मीर हमारे देश का मुकोट है हम बच्पन से सुनते आए हैं गर्व करते आए हैं इसकी रक्षा के लिए जम्मू कश्मीर के अनेकों बीर बेटे बेटियों ने अपना बलिदान दिया है अपना जीवन दाओं पर लगाया है पूंच जिले के मौलवी गुलाम दीन जिनोंने पैंसट की लड़ाई में पाकिस्तानी गुस्पेठियों के बारे में भारतिय सेना को बताया था उन्हें असोग चक्र से सम्मानित किया गया था लदाग के करनल सोनम वांचुंग जिनोंने कारगीर के लड़ाई में दुश्मन को धूल चटा दी थी उन्हें महवी चक्र दिया गया था राजोरी की रुखसाना कौसर जिनोंने एक बड़े आतंकी को मार गिराया था पूंच के सहीद औरंगे जिनकी पिछले बर्ष आतंकियों ने हत्या कर दी थी और जिनके दोनों भाई अब सेना में भरती होकर देश की सेवा कर रहे हैं ऐसे बीर बेटे बेटियों के लिस्ट बहुत लंबी है आतंकियों से लड़ते हुए जम्मु कश्पीर पुलीस के अनेक जमान और अपसर भी शहीद हुए हैं निर्दोस नागरिक भी मारे गए हैं देश के अन्य भूभार से भी हजारों लोगों को हमने खोया है इन सभी का सपना रहा है एक शांत सुरक्षीत समरद जम्मु कश्पीर बना लेगा उनके सपनों को हमें मिलकर पूरा करना है साथियों ये फैसला जम्मु कश्पीर और लड़ा के साथ ही पूरे भारत की आर्थिक प्रगती में सहियोग करेगा जब दुनिया के इस महत्वपूर भुभाग में शांती और खुशाली आएगी तो स्वाभाविक रुप से विश्व सांती के प्रयासों को भी मजबूती मिलेगी मैं जम्मु कश्पीर के अपने भाईयों और भेनों से लड़ाग के अपने भाईयों और भेनों से आवान करता हूँ आईए हम सम्मिल कर दुनिया को दिखा दें एक शेत्र के लोगों का सामर्थ कितना ज़्यादा है यहां के लोगों का होसला उनका ज़्यजबा कितना ज़्यादा है आईए हम सम्मिल कर नए भारत के साथ अम नए जम्मु कश्पीर और नए लड़ाग का भी निर्मान करें बहुत बहुत धन्यवार